Good afternoon everyone. Today we are starting one of the very very important topic as far as judiciary exam is concerned, res judicata. मैं ये बोलूंगा कि आपके cpc में जिसको लोग सबसे डिफिकल्ट और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक बोलते हैं वो आपका कवर होगा। जिस तरीके से आपको सब टॉपिक वाइज पढ़ाया जा रहा है उस हिसाब से पढ़िएगा और एट the end फिर मुझे बताइएगा कि आपको समझ आया या नहीं आया। लोग बोलते हैं बहुत डिफिकल्ट है, कुछ डिफिकल्ट नहीं है। You need to stress on the bare provision along with the case law and certain other things which we will be discussing in this topic. बिल्कुल हलवा लगेगा at the end of the lecture आपको ये टॉपिक, ठीक है। तो सबसे पहले हम उन सब टॉपिक्स को देखते हैं कि हम किस किस सब टॉपिक को आज के इस लेक्चर के अंदर अपने कवर करेंगे। This is lecture number 5. Let me take you to the e note. First मैं आपको ये बताऊंगा कि हम किन सब टॉपिक्स को कवर करेंगे और ये हर सब टॉपिक अपने आप में एक क्वेश्चन है। res judicata अपने आप में एक अलग से क्वेश्चन है, उसके अलावा इन सब टॉपिक्स में से भी कोई भी सवाल बन सकता है। आपको ये चीज ध्यान रखनी है। section 11 का एज यूजुअल हम अपना पूरा बेयर एक्ट के हिसाब से along with its all the explanation, 7-8 explanation है उनके साथ डिटेल में इसको एनालाइज करेंगे। सबसे पहले हम बेयर प्रोविजन को ही डिस्कस करेंगे। Then we will move on to discuss what is the meaning of meaning, scope, object and origin of res judicata. Res judicata मैं आपको शुरू करने से पहले वहां पर भी हम डिस्कस करेंगे, बट मैं आपको बता देता हूं res judicata का मतलब क्या होता है। रेस मींस थिंग और मैटर और judicata मींस ऑलरेडी डिसाइडेड। अगर कोई चीज एक बार ऑलरेडी डिसाइड हो गई है तो उसको दोबारा उठाने की कोई जरूरत नहीं है। This doctrine is based on the public policy. There should be an end to litigation. अगर एक मुद्दा खत्म हो गया है, एक लीगल इशू डिसाइड हो गया है, तो उसको दोबारा से रीओपन करने की जरूरत नहीं है, उसको जिंदा छोड़ने की जरूरत नहीं है कि दोबारा ही सेम मैटर पर सेम पार्टीज के बीच में आप दोबारा से फिर वो इशू उठा रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए।
और इसके पीछे जो सबसे बड़ा लीगल मैक्सिम इन्वॉल्व है, why it is there, interest reipublicae ut sit finis litium, means interest, it is in the interest of the state that there should be an end to the litigation. ये सारी चीजें हम कवर करेंगे धीरे धीरे। तो दूसरा सब टॉपिक बनेगा आपका meaning, scope, object and origin, then conditions for the applicability of res judicata, जो हम डीप एनालिसिस एक बार बेयर एक्ट के हिसाब से करेंगे, उसके बाद फिर क्या क्या हमें और चीजों को ध्यान रखना है जहां हाईलाइट करने की जरूरत है वो। और constructive res judicata, one of the, जैसे res judicata अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसी तरह कंस्ट्रक्टिव res judicata भी इसका एक, मतलब 100 मार्क्स अगर आप res judicata का दे रहे हो तो इक्वल ही इंपॉर्टेंस है इसका जो ये सब टॉपिक है res judicata, ये भी। Then matters directly and substantially in issue का क्या मतलब है, इसकी लीगल इंप्लीकेशन क्या होगी, एक वर्ड फ्रेज आएगा जब हम सेक्शन पढ़ेंगे तो उसका क्या मतलब है, ये आपको इतना बहुत ध्यान से देखने की जरूरत है। Res judicata between co defendants and co plaintiff. अब देखिए एक ही केस के अंदर जनरली दो पार्टी होती है, प्लेंटिफ एंड डिफेंडेंट। अब केस में अगर कोई डिसीजन आ गया तो वो res judicata इन दोनों पार्टीज के बीच में तो करेगा ही ना, एप्लीकेबल होगा कि मतलब एक के अगर प्लेंटिफ के फेवर में डिसीजन आ गया तो डिफेंडेंट दोबारा उस मैटर पर केस नहीं ला सकता। ये तो बात हो गई नॉर्मल केस की, बट हम बात कर रहे हैं कि क्या res judicata को डिफेंडेंट के बीच में अप्लाई हो सकता है। मतलब एक केस के अंदर प्लेंटिफ है दो मान लीजिए और दो ही को डिफेंडेंट है। सपोज करो कोर्ट ने XYZ कोई भी डिसीजन दिया, उसके बेस पर क्या को डिफेंडेंट आपस में एक दूसरे के खिलाफ केस कर सकते हैं जिस मैटर पर ऑलरेडी res judicata लग चुका है, मतलब जिस मैटर को ऑलरेडी कोर्ट डिसाइड कर सकता है चुका है, या इसी तरह को प्लेंटिफ के बीच में भी लग सकता है या नहीं लग सकता। आगे चलिए, ये सब टॉपिक अपने आप में एक क्वेश्चन है, आगे चलिएगा। Res judicata against proforma defendant. Proforma defendant का नाम सुना है कभी जिंदगी में? परफॉर्मा डिफेंडेंट वो डिफेंडेंट होता है जो नाम मात्र का डिफेंडेंट होता है, जिसके खिलाफ कोई भी रिलीफ क्लेम नहीं किया जाता, ठीक है। But he is made a party in the case because either he is a necessary party और अ प्रॉपर पार्टी। क्योंकि, और ये बात आपको भी पता है, किसी भी केस को चलाने के लिए नेसेसरी और प्रॉपर पार्टीज का होना जरूरी है। जब तक नेसेसरी पार्टी नहीं होगी, इसका मतलब उसके बिना केस कैसे चलाओगे? नेसेसरी पार्टी मतलब आवश्यक पार्टी। मगर परफॉर्मा डिपार्टमेंट होता है उसके खिलाफ कोई रिलीफ क्लेम नहीं किया जाता। क्या किसी मैटर के अंदर कोई जजमेंट आ गई है तो क्या वो परफॉर्मा डिफेंडेंट के अगेंस्ट भी एज res judicata अप्लाई होगी या नहीं होगी?
और है res judicata और रेस सबजुडिस के बीच में क्या डिफरेंस है, res judicata and estoppel के बीच में क्या डिफरेंस है। एस्टोपल आपने एविडेंस में पढ़ा था, res judicata is a rule of procedure while estoppel is a rule of evidence. इसके बीच में इन दोनों सबके बीच के अंदर क्या डिफरेंस है, ये छोटे छोटे क्वेश्चन बनते हैं, स्पेसिफिकली पूछ लेंगे 4 या 5 मार्क्स का कि res judicata against pro forma defendant पे बताइए, रेस सब जुडिस और res judicata के बीच में क्या डिफरेंस है, res judicata और एस्टोपल के बीच में क्या डिफरेंस है, res judicata and lis pendens क्या होता है। लिस पेंडेंस आपका टीपीए का कॉन्सेप्ट है, पता है कौन से सेक्शन के अंदर है और होता क्या है, शायद सेक्शन 51 के अंदर है। उसमें ये होता है कि during the pendency of the court, during the pendency of the case the property can not be transferred, और जो स्टेटस है वो आप चेंज नहीं कर सकते। अगर कोई भी डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी है उस पर अगर कोई केस चल गया है प्रॉपर्टी से रिलेटेड टीपीए के अंदर ही, तो जब तक वो केस चलेगा ना आप बेच सकते, ना आप उसको किराए पे दे सकते, कुछ नहीं कर सकते उस प्रॉपर्टी के साथ, ठीक है। तो वो लिस पेंडेंस का कॉन्सेप्ट है, वो भी देखा जाएगा। Good evening Parul, good evening बेटा। Res judicata and stare decisis, stare decisis का पता है आपको? मतलब टोर्ट्स में आपने नहीं पढ़ा था या इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टेट्यूट्स के अंदर, सॉरी इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टेट्यूट्स के अंदर आया होगा आपका stare decisis, doctrine of stare decisis, जिसको हम डॉक्ट्रिन ऑफ प्रेसिडेंट भी बोलते हैं, ठीक है। डॉक्ट्रिन ऑफ प्रेसिडेंट कि एक बार कोर्ट ने किसी एक मैटर पर कोई जजमेंट दे दी तो वो और लोगों के लिए भी, जैसे right to freedom of speech and expression अपने आप में किसी कौन से केस में बताया होगा ना, इसी तरह राइट अगेंस्ट नहीं इंक्रिमिनेट, वो तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर दिया, कोई ऐसा देखिए right to safe environment MC Mehta के अंदर दिया हुआ है। अब उसी मैटर के, अब आप राइट टू सेफ एनवायरनमेंट किसी और केस के अंदर क्या होगा, वही सेम बात है, आप जो मेन केस है वही एक प्रेसिडेंट की तरह काम करेगा, आप उसको साइट करिएगा कि मेरा राइट टू एनवायरनमेंट वायलेट हुआ है बदौलत MC Mehta versus Union of India case की वजह से, तो कोर्ट उसको रिकॉग्नाइज कर देगी, ठीक है। तो res judicata और स्टेयर डिसाइसिस के बीच में क्या डिफरेंस है, ये res judicata and splitting of claims, splitting of claims आपका ऑर्डर 2 रूल 2 के अंदर आता है कि मतलब प्लेंटिफ क्या क्लेम को स्प्लिट करके एक बार एक केस किया तो उसमें आधा क्लेम कर लिया, दोबारा कर सकता है, ये सारी चीज है। Res judicata and withdrawal of suit के बीच में क्या डिफरेंस है। और इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो आपके एक एक नंबर के क्वेश्चन बनेंगे प्री के हिसाब से और मेंस में भी आपका 2-3 मार्क्स का पूछा जा सकता है कि इनमें से क्या इन प्रोसीडिंग्स पर res judicata एप्लीकेबल होगा, applicability of res judicata over the writ petition, क्या रिट पिटीशन पर अप्लाई होगा, specially with reference to the writ of habeas corpus. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटा।
हर सब टॉपिक अपने आप में एक टॉपिक है for the examination point of view. Execution decree पर अप्लाई होगा, एग्जीक्यूशन प्रोसीडिंग्स पर अप्लाई होगा res judicata. Dismissal of writ petition in limine. In limine का मतलब पता है क्या होता है? In limine, on the face of it, कोई भी रिट पिटीशन अप्लाई हुई, ऑन the threshold ही उसको डिसमिस कर दिया कोर्ट ने, उसकी आर्ग्यूमेंट नहीं सुनी, पिटीशन नहीं पढ़ी, बोले कि हम ये रिट पिटीशन फाइल करना चाह रहे हैं, कोर्ट ने तुरंत देके उसको डिसमिस मारा on the threshold. In limine का मतलब होता है on the threshold, on the face of it. क्या res judicata PIL पर एप्लीकेबल होता है? कि मतलब एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के अंदर एक इशू डिसाइड हो गया, क्या सेम मैटर पर दोबारा से कोई PIL लग सकती है बिटवीन the same parties? ये चीज। फंडामेंटल राइट्स क्या के ऊपर क्या आपका एप्लीकेबल होगा? डिसमिसल ऑफ SLP, एक बार अगर SLP dismiss हो गई है तो क्या सेम मैटर पर दोबारा SLP दायर हो सकती है, या पुराने वाले डिसीजन को जिसमें डिसमिसल ऑफ SLP भी तो अपने आप में एक ऑर्डर ही है ना, कोर्ट ने जजमेंट ही तो दी है ना जिसमें SLP को, स्पेशल लीव पिटीशन को डिसमिस किया है, तो क्या सेम मैटर पर नई SLP दायर हो सकती है? इसी तरीके से कॉम्प्रोमाइज डेक्री, पार्टीज ने अपने बीच में एग्रीमेंट कर लिया, उसके भी बेस पर कोर्ट को बोल दिया हाँ ये हमारा एग्रीमेंट है, कोर्ट ने उसमें मोहर मारी, चलो। क्या ये जो कॉम्प्रोमाइज डेक्री आई है, will that be operative as res judicata between the same parties later on? Decree against minor, res judicata का मतलब ये होता है कि सेम मैटर पर सेम पार्टीज जो पहले सूट के अंदर सब्सटेंशियली और मतलब मेन इशू था उसी मुद्दे को दोबारा से नए केस पर लेके नहीं आ सकते। और res judicata की एप्लीकेबिलिटी के लिए कंडीशन सबसे क्या है कि वो इशू कोर्ट ने फाइनली डिसाइड कर दिया है। रेस सब जुडिस के अंदर क्या होता है, सिर्फ सेकंड सूट स्टे होता है जब, और कब होता है, जब पहले सूट का डिसीजन नहीं आता है। res judicata के अंदर पहले सूट का फाइनल डिसीजन आ चुका होता है। इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स पर एप्लीकेबल होगा, आर्बिट्रेशन पर एप्लीकेबल होगा, क्या इलेक्शन प्रोसीडिंग्स के अंदर res judicata अवेलेबल होगा? ये सारे आपके प्रीलिम के लिए 1 मार्क्स के क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं कि इन प्रोसीडिंग्स पर एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा। ठीक है, इनकम टैक्स प्रोसीडिंग्स पर अप्लाई होगा, proceedings under Hindu marriage act के अंदर अप्लाई होगा। ये सारे सब टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने हैं आज के इस लेक्चर के अंदर। चलेगी आपकी 3, 3.5, 4 घंटे तक की क्लास चल सकती है।
और this is one of the most most important topic of your entire CPC. ये मान के चलिएगा आप किसी भी स्टेट का एग्जाम दे रहे हैं, प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक घुमाया जा सकता है इस पे से। और ये टॉपिक आपने कर लिया तो मान लीजिए 10 नंबर पक्के हैं। प्रीलिम्स में कम से कम एक सवाल res judicata से आपके किसी भी एस्पेक्ट पे मिलने के चांस है, मतलब सेक्शन 9, 10, 11 पर हो सकता है कि मतलब हो जाए, वेरिएशन हो जाए प्रीलिम्स में कि 9 पे पूछ ले, 10 पे पूछ ले, 11 पे पूछ ले, मगर हाँ मेंस में आपका सवाल आएगा ही आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके सब टॉपिक्स को बार बार अलग से डिस्कस करने से पहले अब हम क्या करेंगे, अब हम सबसे पहले बेयर प्रोविजन को जो नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग जितना हम प्लेन अंडरस्टैंडिंग रखेंगे, मतलब जो हमें दिखाई दे रहा है सिर्फ उसको समझने की कोशिश करेंगे, फिर उसके बाद deep analysis, in depth analysis धीरे धीरे हम अपना टॉपिक वाइज करेंगे। समझ गए आपको क्या क्या टॉपिक कवर करने हैं बेटा? चलिए प्रोविजन की तरफ चलते हैं। जहां तक आपके section 11 की बात है, res judicata की बात है, this is given under section 11 of res judicata. Section 11 CPC के अंदर एज res judicata दिया हुआ है। यहां पर रेस का मतलब होता है थिंग और मैटर, या कोई आप इशू बोल सकते हैं, ठीक है। जुडिकेटा का मतलब ऑलरेडी डिसाइडेड या एडजुडिकेटेड अपॉन, जिसके ऊपर कोर्ट का फाइनल जजमेंट आ चुका है, जिसके ऊपर कोर्ट का जजमेंट आ चुका है। पूरे लेक्चर के दौरान आपका पेन रुकना नहीं चाहिए। No court shall try any suit or issue. No court shall try, कोई भी कोर्ट ट्राई नहीं करेगी, और शेल है ये आपको बताता है मैंडेटरी है, मतलब कोर्ट नहीं करेगी अगर इस प्रोविजन के अंदर जो कंडीशंस दी हुई है वो फुलफिल हो रही है। क्या? एनी सूट और इशू। अब यहां से आपको दो चीजें पता चलती है, res judicata किसके ऊपर अप्लाई होगा, सूट के ऊपर, पूरे के पूरे सूट के ऊपर, और उसके साथ साथ इश्यूज के ऊपर भी अप्लाई हो सकता है। इसका मतलब क्या है कि एक केस है, एक केस के अंदर एक इशू भी हो सकता है और डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज भी हो सकते हैं। मतलब सपोज करो चार लीगल इशू बनते थे, ठीक है, अगर एक इशू बन रहा है या जितने भी इशू बन रहे हैं पूरा, और उन पे कोर्ट का फाइनल डिसीजन आ चुका है, तो सेम पार्टीज के बीच में सेम मैटर पर सेम कोर्ट के सामने ही वो मैटर दोबारा से नहीं किया जाएगा। सेम कोर्ट नहीं बोलेंगे, मतलब कंपीटेंट कोर्ट की बात करेंगे unless and until it is है। और जब हम फाइनली डिसाइडेड की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब अपील वगैरह सारी सिचुएशन, मतलब सब कुछ कवर हो चुका है, अब कोई भी रिकॉर्ड्स नहीं बचा है उस पुराने वाले सूट के अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर पूरा का पूरा सूट भी हो सकता है और इशू भी हो सकता है। सपोज करो चार लीगल इशू थे, कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक किया है, और कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक एक तो ये इशू है whether A has break the contract with multinational company of his job, और उसके साथ साथ जब वो अपना कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक कर रहा था अपने साथ साथ वो पांच लोगों को और निकाल के ले गया, उनको और भड़का के चला गया। इसका मतलब he has induced them also in breaking the contract. तो दो इशू हो गए। सपोज करो इसमें से दोनों इश्यूज पर कोर्ट ने कोई फाइनल जजमेंट दे दी है, फिर सेम पार्टीज के बीच में बाद में इनमें से किसी इशू के ऊपर केस नहीं चलाया जाएगा। अगर एक बार मैटर ऑलरेडी डिसाइड हो गया है तो उसको दोबारा से रीओपन नहीं किया जाएगा। एक तरह से आप ये भी बोल सकते हो, जैसे ही कोई लीगल इशू या लीगल डिस्प्यूट पर कोई भी फाइनल जजमेंट आती है, जजमेंट आने के बाद सेम पार्टीज के बीच में जो लीगल इशू या डिस्प्यूट था, it lose its identity, उसने अपनी आइडेंटिटी खत्म कर दी है, अब वो दोबारा से सामने नहीं आ सकता। जजमेंट आ गई, जजमेंट आने का मतलब क्या है, legal issue has come to an end. Simple ये चीज है। No court shall try any suit or issue in which the matter directly and substantially in issue. Directly and substantially in issue का मतलब क्या है? Main dispute, the dispute in consideration, the main point to be decided by the court, main dispute और main legal issue, मतलब which is one of the prime legal issues to be decided by the court in that particular matter, which the matter directly and substantially in issue has been directly and substantially in issue in a former suit between the same parties.
अब देखिए, इन अ फॉर्मर सूट, तो मतलब यहां से आपको क्या पता चल रहा है, दो सूट्स हो गए आपके, दो केस हुए, एक पहला सूट और एक बाद में सूट। एक जो पहला सूट है उस पर ऑलरेडी कोर्ट की फाइनल जजमेंट आ चुकी है, अब आप उसी मैटर पर दोबारा से केस फाइल करना चाह रहे हो, मगर उसका जो लीगल इशू है that has already been decided by the court, competent court. और वो जो फॉर्मर सूट होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, बिटवीन the same parties, मतलब फॉर्मर सूट और जो सबसीक्वेंट सूट है दोनों सूट के बीच में सेम पार्टीज होनी चाहिए, लीगल इश्यूज भी सेम होने चाहिए। क्लियर? या between parties under whom they or any of them claim. इसका मतलब क्या है, या तो पार्टीज खुद हो या फिर उनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव हो, सक्सेसर हो, वो भी उसके अंदर कवर होंगे। Litigating under the same title, litigating under the same title, it is again very very important कि मतलब बोथ the suits के अंदर जो पार्टीज हैं उनके टाइटल सेम होने चाहिए। इसका मतलब क्या है कि अगर पहले, I am just giving you an example, पहले केस के अंदर अगर एक पार्टी का टाइटल ये मान लीजिए कि लैंडलॉर्ड था और दूसरा टेनेंट था, तो जो दूसरा सबसीक्वेंट सूट हुआ है उसमें भी इनका सेम ही टाइटल रहना चाहिए। ये नहीं कि पहले केस में लैंडलॉर्ड था अब यहां टेनेंट बन गया। Same title, same legal issue, और जिसको कोर्ट ने डिसाइड कर दिया है in a court of competent, in a court competent to try such subsequent suit. और जो ये दूसरे नंबर का केस फाइल हुआ है ये कहां हुआ है, ऐसी कोर्ट के अंदर हुआ है जो कॉम्पिटेंट है उस केस को सुनने के लिए, दूसरे नंबर वाले केस को सुनने के लिए। इसका मतलब क्या है कि क्या ये जरूरी है कि first and subsequent suit should be filed in the same court? No, the competency should be there as far as second court is also concerned. मगर और जो पहली जजमेंट है वो कोर्ट की वैलिड जजमेंट होनी चाहिए और वो भी अपने आप में एक कंपिटेंट कोर्ट ने दी हो, तभी तो आप उसको res judicata की तरह एक वैल्यूएबल पीस ऑफ एविडेंस की तरह मान रहे हैं ना। Same title in a court competent to try such subsequent suit or the suit in which such issue has been subsequently raised has been heard and finally decided by such court. ये प्रीवियस सूट की बात हो रही है, फॉर्मर सूट की। उसमें कोर्ट ने उस मैटर को बहुत अच्छे से सुना भी है और उसको फाइनली डिसाइड भी किया है। तब अगर ये सिचुएशन है तो कोई भी कोर्ट सेम इशू को सेम मैटर पर सेम पार्टीज के बीच में जो सेम टाइटल के अंदर लिटिगेट कर रहे हैं उस मैटर को सुनेगी नहीं। अब इसको आप किस तरीके से समझ सकते हैं, मैं आपको बिल्कुल सिंपल सिचुएशन की तरह समझाने की कोशिश करता हूं जो अभी तक हमने किया है। ठीक है, आपको res judicata के अंदर आपको ये ध्यान रखनी है कि there are always two suits, ठीक है। एक है जो फर्स्ट प्रीवियस, या फिर आप इसको फॉर्मर सूट बोल सकते हैं, फर्स्ट सूट बोल सकते हैं, ठीक है। दूसरा है प्रेजेंट सूट, जिसको कोर्ट ने रोका है, ठीक है। ये जो सबसीक्वेंट सूट है, प्रेजेंट सूट है, इसी के ट्रायल पर रोक लगाई है, trial not allowed by court, किसके ऊपर? Matter substantially and directly in issue, मतलब मेन इशू था, ठीक है। पार्टीज कौन थी? ए एंड बी। आप मान के चलिए ए वर्सेस बी बोल दीजिए, बिल्कुल मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ए वर्सेस बी, टाइटल क्या था? प्लेंटिफ डिफेंडेंट, ठीक है। ये सूट, दूसरे नंबर वाला सूट कब बार होगा? When this issue already decided in first suit. और क्या कंडीशन है? These should be, यहां पर सेम पार्टीज होनी चाहिए, ए वर्सेस बी ही होनी चाहिए, same parties litigating under the same title, same he title होना चाहिए, और दोनों कोर्ट की कॉम्पिटेंसी होनी चाहिए, ये कोर्ट भी कॉम्पिटेंट होनी चाहिए, court should be competent to hear, be competent to hear and decide the matter. अगर एक भी चीज मिसिंग है ना, आपको ये बात ध्यान रखनी है, res judicata अप्लाई नहीं होगा। एक भी चीज मिसिंग है तो res judicata अप्लाई नहीं होगा। Should be competent to hear and decide. कौन सी कोर्ट? फॉर्मर कोर्ट भी और सबसीक्वेंट कोर्ट भी, जिसके सामने पहला सूट भी दायर हुआ है और सबसीक्वेंट सूट भी दायर हुआ है, दोनों कोर्ट कॉम्पिटेंट होनी चाहिए। और इसमें से ये जो इशू पहली बार जब ये सुना गया था तो इसके ऊपर कोर्ट ने issue has been Heard properly and finally decided. Finally decided. Finally decide होने का मतलब क्या है कि इसमें जजमेंट और डेक्री दोनों आ गई होगी, है ना। लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था जजमेंट आती है, जजमेंट क्या है, स्टेटमेंट ऑफ the reasons, और डेक्री क्या है, फाइनल आउटपुट, ठीक है। तो जैसे ही, और जजमेंट आने के बाद डेक्री शैल फॉलो, और जब डेक्री आ गई तो इसका मतलब सेटल्ड पोजीशन ऑफ law होगी। This will operate as a decided position for this case also on that matter. Simple ये res judicata का कॉन्सेप्ट है। जितना सिंपल चीजों को करके समझोगे आपको उतना समझ के, कुछ कितनी किताबें पढ़ लेना, चाहे तकवानी कुछ भी पढ़ लेना, जितना सिंपल रहोगे चीजें उतनी बढ़िया होंगी। ध्यान रखना है, सेम पार्टीज दोनों सूट्स के अंदर, same issue substantially and materially. अब कंस्ट्रक्टिव के अंदर मैं आपको इस चीज को एक्सपेंड करूंगा, materially and substantially in issue को, वो हम अभी बात के लिए छोड़ रहे हैं। अभी जो हमने जितना प्रोविजन पढ़ा है उतने में आपने चीजें क्या क्या ध्यान रखनी है। Same parties, same legal matter, competent होनी चाहिए दोनों मैटर्स के बीच में, और जो लीगल इशू सेकंड सूट के हैं वो अंदर इन्वॉल्व है, उसको ऑलरेडी कोर्ट ने पहले सूट के अंदर फाइनली डिसाइड कर दिया है। पार्टीज का टाइटल भी सेम था, तो जो पहले केस के अंदर जो डिसीजन आया है that will stop the court to try the subsequent suit with the same legal issue. उसी इशू को दोबारा से नहीं सुना जाएगा या नहीं डिसाइड किया जाएगा। कोर्ट अपना टाइम वेस्ट नहीं करेगी। सिंपल सी बात है ना। अगर सपोज करो आपने सेम मैटर के ऊपर कोर्ट को रीहियर करने दिया, तो इसका मतलब क्या हुआ कि you are wasting the court's time, state exchequer's time, चाहे आप सेम कोर्ट के सामने कर रहे हो या फिर दूसरी कोर्ट के सामने। मतलब, और इससे और क्या प्रॉब्लम हो सकती है, it may lead to, अगर आपने सेकंड सूट के को भी अलाउ कर दिया, सब्सिक्वेंट इशू को सुनने के लिए भी अलाउ कर दिया, तो इससे क्या प्रॉब्लम हो सकती है? इससे प्रॉब्लम ये होगी बेटा कि जो सब्सिक्वेंट सूट की वजह से there may be और पॉसिबिलिटी हो सकती है, there may be a possibility of conflicting decisions of the concurrent jurisdictions. Court of concurrent jurisdiction के कंफ्लिक्टिंग डिसीजन आ सकते हैं, और जब ये कंफ्लिक्टिंग डिसीजन आएगी तो फिर आपके पास एक और मैटर आ गया, अरे भाई कौन सी कोर्ट का हम डिसीजन सही माने।
अपीलेट कोर्ट होती है, चलो अपीलेट कोर्ट का मान लेते हैं, अपील वाली, ये तो कंकरेंट ज्यूरिसडिक्शन है, दोनों कोर्ट की सेम ज्यूरिसडिक्शन है, डिफरेंट कोर्ट्स हैं। तो यही कारण है to settle this dispute, to settle और to set at rest the dispute. एक मैटर ऑलरेडी डिसाइडेड है तो बस वो ठंडे बस्ते में गया, वही नजीर बनेगा अगले आने वाले मैटर्स के लिए भी, और बिना बात पे हम कोई भी मैटर सुनेंगे नहीं सेम पॉइंट्स पर। Is it clear यहां तक? कोई डाउट है तो पूछो बेटा। क्लियर बेटा यहां तक? चलिए वापस से अपने प्रोविजन पर। इसके अंदर बहुत सारी एक्सप्लेनेशन है, हर एक्सप्लेनेशन का अपना इंपॉर्टेंस है। Explanation 1, the expression former suit shall denote a suit which has been decided prior to in question, prior to a suit in question, whether or not it was instituted prior thereto. जो फॉर्मर सूट हम किसको मानेंगे? दो सूट बोलना ना, एक फॉर्मर सूट और एक सबसीक्वेंट सूट। फॉर्मर सूट वो होगा जिसके ऊपर पहले डिसीजन आया है, चाहे उस केस को बाद में इंस्टीट्यूट किया गया हो। If we compare the dates, चाहे हो सकता है जो आपका सबसीक्वेंट सूट, जो दूसरे नंबर वाला सूट है, उसको आपने चाहे 1 दिसंबर को जो है स्टार्ट किया, मगर उस पर अगर पहले डिसीजन आ गया तो आप 1 दिसंबर वाले को फॉर्मर सूट मानेंगे। Got my point? ये सिंपल ये कह रहा है कि the expression former suit shall denote a suit which has been decided prior to suit in question, whether or not it was instituted prior to thereto. Decision पहले आना चाहिए, जिसका डिसीजन पहले आएगा उसको हम फॉर्मर सूट मानेंगे for the purpose of res judicata, चाहे बाद में इंस्टीट्यूट हुआ हो। रेस सब जुडिस, अब देखिए रेस सब जुडिस के अंदर किस कैसे रिलेट करना चाह रहे हैं आप? रेस सब जुडिस के अंदर पॉइंट ऑफ टाइम इंपॉर्टेंट था, point of time of institution of suit. Res sub judice के अंदर डिसीजन कहां आया था? The matter is already pending in the court in the former suit ना, वहां पर पॉइंट ऑफ इंस्टीट्यूशन इंपॉर्टेंट था, जबकि res judicata के अंदर point of institution of suit is not important. Former suit कैसे डिसाइड हो रहा है? On the basis of date of decision. समझ गए? रेस सब जुडिस के अंदर date of institution of the suit decide whether a case is a former suit और सबसीक्वेंट सूट, जबकि res judicata के अंदर date of decision decides whether a suit is a former suit और Subsequent suit. इस पॉइंट को लिख लेना। वैसे जब हम डिफरेंस करेंगे उसमें भी ये पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, पॉइंट ऑफ डिफरेंशिएशन का, फिर भी आप एक बार साथ के साथ लिखते चलो, जितना अच्छा रहेगा लिख लीजिए कि for the purpose of res sub judice, for the purpose of res sub judice, date of institution of suit, date of institution of suit, date of institution of suit is material to decide whether a suit is former suit or subsequent suit. Whether a suit is a former suit or subsequent suit. Whether a suit is a former suit or subsequent suit. While in res judicata, while in res judicata, while in res judicata, it is the date of decision, it is the date of decision which decides whether a suit is a former suit or subsequent suit. Whether a suit is a former suit or subsequent suit. Clear? Explanation 2 पर आइए। अभी जस्ट हम इसको बेयर एक्ट के हिसाब से रीड आउट करें, डिस्कशन अभी बहुत होना है इसके ऊपर। Explanation 2, for the purpose of this section the competence of a court shall be determined irrespective of any provision as to right to appeal from the decision of such court. मतलब आप कोर्ट के कॉम्पिटेंस को डिसाइड करने के लिए उस कोर्ट के किसी डिसीजन से अपील की जा सकती है या नहीं की जा सकती, आप इसका ध्यान नहीं रखेंगे। बशर्ते आपको बस क्या ध्यान देना है कि क्या कोर्ट उस मैटर को सुन सकती है या नहीं, उस कोर्ट से अपील कहां जाएगी या अपील अलाउड ही नहीं है, ये इमैटीरियल होगा। आपको सिर्फ क्या देखना है कि वो कोर्ट उस मैटर को सुन सकती है और उसके ऊपर जजमेंट दे सकती है या नहीं। अगर इस सवाल का जवाब हाँ है कि हाँ कोर्ट सुन सकती है उस लीगल इशू को और उस पे एक लीगल जजमेंट सुना भी सकती है, तो इसका मतलब क्या होगा? तो इसका मतलब ये होगा कि क्या होगा, इसका मतलब court is competent to try and decide the legal issue और the suit as the case may be.
Explanation 3, the matter above referred to must in the former suit have been alleged by one party or either denied or admitted expressly or impliedly by the। अब लीगल इशू है किसी भी केस के अंदर, तो जो भी मतलब matter directly and substantially in issue उसकी बात कर रहे हैं, वो ऐसा इशू होना चाहिए जिसको एक पार्टी ने असर्ट किया है या दूसरी पार्टी ने एडमिट किया है या उसको डिनाई किया है, तभी तो वो लीगल इशू बनेगा। अगर ये चीज नहीं है तो आप उसको लीगल इशू थोड़ी ना कहेंगे, लीगल डिस्प्यूट थोड़ी ना कहेंगे। अब जो एक्सप्लेनेशन 4 है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी सीधा पूछ लेते हैं कि कंस्ट्रक्टिव res judicata कहां दिया गया है प्रीलिम्स के लिए। Explanation 4 section 11, explanation 4 section 11, constructive res judicata, explanation 4 section 11। अब ये कंस्ट्रक्टिव res judicata है क्यों और इसका मतलब क्या है, इंप्लीकेशन क्या है, इसकी सारी माइन्यूटेस्ट डिटेल तो हम डिस्कस करेंगे। अभी फॉर the time being हम देखते हैं कि डेफिनेशन क्या कहती है और प्रोविजन क्या कहता है, इसके अंदर क्या बताया गया है। एनी मैटर, एक्सप्लेनेशन 4 बताता है, any matter which might and ought to have been raised or ought to have been made a ground of defense or attack in such former suit shall be deemed to have been a matter directly and substantially in issue in such suit. इसका मतलब, इसका इंप्लीकेशन समझ रहे हो? ऐसा कोई ग्राउंड जो पहले फॉर्मर सूट के अंदर उठा सकता था, चाहे उस पार्टी ने उसको उठाया नहीं है, तो सबसीक्वेंट सूट में ये मान लिया जाएगा that issue has already been decided in the former suit. तो मतलब even though matter that matter is not formally raised in the former suit, तो मतलब मगर उसके ऊपर कोई पॉइंट डिसीजन भी नहीं आया होगा ना, अगर देखा जाए तो रियलिटी में देखा जाए। But for the purpose of this principle constructive res judicata, it will be deemed that he has raised that, और कोर्ट ने भी उसके ऊपर फाइनल वो पॉइंट ऑफ डिसीजन सुना दिया है। इसका मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। ए ने बी के ऊपर ये एक्यूजेशन लगाया कि उसने ए से किसी डॉक्यूमेंट या किसी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंटर हो गए हैं दोनों by using his undue influence. A started a prosecution against B for entering into a contract voidable on the ground of undue influence exercised by the B towards A. ये केस पहला, और ये फॉर्मर सूट है, इस मैटर पर कोर्ट ने केस को सुना और इस मैटर को डिसाइड कर दिया। अब किसी सबसीक्वेंट सूट के अंदर ए ये ग्राउंड नहीं ले सकता कि बी ने फोर्स यूज किया था, फ्रॉड किया था, मिसरिप्रेजेंटेशन किया था, क्योंकि ये सारे ऐसे ग्राउंड थे जब बेटा तुम अनड्यू इन्फ्लुएंस का ग्राउंड ले रहे थे तभी तुम उस टाइम इनको भी ग्राउंड बना सकते थे। अगर आपने नहीं बनाया है तो कंस्ट्रक्टिव res judicata के प्रिंसिपल के हिसाब से for the purpose of res judicata, constructive res judicata, it will be deemed that those issues has already been raised by the concerned party, that is A in the matter, and that has already deemed to have been decided by the court as well. तो मतलब उस पर, इन मैटर्स पर भी res judicata अप्लाई हो जाएगा। तो सेकंड जो सबसीक्वेंट सूट आप इस ग्राउंड पर नहीं चला सकते कि इसने तो मेरे साथ फ्रॉड किया था या मिसरिप्रेजेंटेशन किया था, क्योंकि ये सारे वो ग्राउंड हैं जिनको आप अनड्यू इन्फ्लुएंस के साथ अल्टरनेट में रेज कर सकते थे, आपने नहीं किया तो आप अभी भी नहीं कर सकते थे। कंस्ट्रक्टिव res judicata का पर्पस पता है क्या है? क्यों लाए हम कंस्ट्रक्टिव res judicata को, बताइए। हाँ बिल्कुल। अब आप इसको इस तरीके से भी समझते हैं, जब भी कोई पार्टी कोर्ट के सामने आती है, that party is suppose to bring the whole claim before the court also with all the material facts and circumstances related to the case. और अगर वो कोई ऐसा मैटर या सर्कमस्टांसेस नहीं लेके आती है जो उसको उसी टाइम लेके आना चाहिए था, it will be deemed that he has raised that issue. अब कोर्ट उस पर अपना ज्यादा दिमाग नहीं लगाएगी, वो मैटर भी ऑलरेडी डिसाइडेड माना जाएगा और उस पर किसी भी तरीके से कुछ भी दोबारा सुना नहीं जाएगा। तो मतलब ऐसे मैटर जिनको आप रेज कर सकते थे मगर आपने एक्चुअली में चाहे रेज नहीं किया फॉर्मर सूट में, तब भी आप उनको सबसीक्वेंट दोबारा से एक नया केस करके उसमें नहीं रेज कर सकते, न ऐसे मुद्दे को आप दोबारा से नहीं उठा सकते। ये मतलब कहीं ना कहीं कंस्ट्रक्टिव res judicata ने भी हमारी लीगल उसी पॉलिसी को फॉरवर्ड किया है कि there should be an end to litigation. Suppose करो अगर हमने आज इसको अनड्यू इन्फ्लुएंस के लिए अलाउ कर दिया या फ्रॉड के लिए अलाउ कर दिया, कल फिर ये मिसरिप्रेजेंटेशन लेके आ जाएगा, फिर अगले दिन फिर ये कहेगा कि भाई ये तो void in restraint of legal proceedings था जी, फिर लेके आएगा ये तो मेरी शादी नहीं होने दे रहे, फिर लेके आएगा ये तो अगेंस्ट the law है, फिर लेके आएगा, फिर चौथे दिन लेके आएगा, फिर ये कंसिडरेशन वॉइड है, विदाउट कंसिडरेशन था। तो वो काम करना ही नहीं ना, छोड़ना ही नहीं। तुम्हें जो मुद्दा करना था तुम्हें पहले टाइम पे लेके आना था, नहीं लेके आए, चलो भागो यहां से, अब दोबारा हम नहीं सुनते हैं। सिंपल, क्लियर? कंफ्यूजन यहां तक कोई नहीं ना बेटा, क्लियर? चलिए आगे। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, पता नहीं दुनिया ने क्यों हवा बना रखा है res judicata का। सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या आती है? बेयर एक्ट से पहले कमेंट्री उठा के लाएंगे, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है। सबसे पहले बेयर एक्ट, उसके बाद लैंडमार्क डिसीजन, एनालिसिस, फिर कोई पॉइंट छूटता है तभी आप किसी बुक की तरफ रेफर कीजिए, अदरवाइज कोई जरूरत नहीं है। Explanation 4, any relief claimed in the plaint which is not expressly granted by the decree. Any relief claimed in the plaint which is not expressly granted by the decree shall for the purpose of this section be deemed to have been refused. ये फॉर्मर केस की बात हो रही है। फॉर्मर सूट के अंदर पार्टी ने कोई स्पेसिफिक रिलीफ मांगा, कोई मतलब ये बोला कि हमें इतनी कंपेंसेशन मिलनी चाहिए, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, उसको कोर्ट ने डेक्री के अंदर उसके बारे में अगर कुछ भी नहीं बोला, मतलब साइलेंट है इवन दो, तो इसको क्या मान लिया जाएगा कि कोर्ट ने उसको एक्सप्रेसली रिफ्यूज कर दिया है, देने से मना कर दिया है। Any relief claimed in the plaint which is not expressly granted by the decree shall for the purpose of this section be deemed to have been refused. और इस एक्सप्लेनेशन का मतलब क्या है और इसका इंप्लीकेशन क्या हुआ? मतलब तो आप समझ गए, what is the implication on res judicata, समझ रहे हो क्या इंप्लीकेशन है? ये इंप्लीकेशन है कि अगर कोई रिलीफ फॉर्मर सूट के अंदर क्लेम किया, उसके ऊपर कोर्ट ने मैटर मतलब उस केस के अंदर डिसाइड कर दिया, मगर जो स्पेसिफिक रिलीफ क्लेम किया था ना, जो पर्टिकुलर रिलीफ क्लेम किया था, उसके ऊपर कोर्ट साइलेंट है। कोर्ट साइलेंट है तो इसका मतलब क्या मान लिया जाएगा कि ये मैटर ऑलरेडी रिफ्यूज कर दिया है, क्योंकि ये मैटर एक्सप्रेसली रिफ्यूज कर दिया है, तो इस refusal is also a kind of matter finally decided है। तो ऐसे मैटर के ऊपर भी आप सबसीक्वेंट सूट रेज नहीं कर सकते, समझ रहे हो? बिल्कुल।
नहीं हो, मतलब there should be an end to litigation. Constructive res judicata में आपको सब बता देंगे, मगर इसका इंप्लीकेशन नहीं बताएंगे, सिर्फ ये बता के छोड़ देंगे any relief claimed in the plaint, जिसको एक्सप्रेसली ग्रांट नहीं किया उसको मान लिया जाएगा कि वो रिफ्यूज कर दिया गया। अरे भाई रिफ्यूजल से आगे बढ़ो। रिफ्यूजल का मतलब क्या है? रिफ्यूजल का मतलब है कि उस पॉइंट पर सब्सीक्वेंट सूट भी नहीं हो सकता। For the purpose of this section be deemed to have been refused. Deemed to have been refused means there is a decision on that point also. वो कहते हैं ना, लड़की की तो चुप्पी में भी हाँ है, या जज साहब की चुप्पी में भी हाँ है, समझ लो। <laughs> इसका मतलब है कि कोर्ट तुम्हारे उस पॉइंट को मटेरियल मान ही रही थी, कबाड़ा था वो, अगर कुछ नहीं बोली तो हाँ, मतलब that is not worthy of being considered. Got my point? आगे चलिए, explanation 6। Where persons litigate bona fide in respect of a public right. Public right आप बोल सकते हैं, PIL का कंसीडर मान सकते हैं। मतलब सेक्शन एक्सप्लेनेशन 6 हमें कहीं ना कहीं ये बताती है कि it talks about public interest litigation bona fide, क्योंकि PIL में आपको सबसे ज्यादा बोनाफाइड की जरूरत होती है, गुड फेथ की जरूरत होती है, ठीक है। और उसके अलावा या फिर पब्लिक राइट या फिर private right claimed in common for themselves and others. वो आपका जो भी क्लेम है, चाहे वो आपके पर्सनल राइट के लिए हो या किसी आप और के लिए, किसी के लिए आप रिप्रेजेंटेटिव कैसे कैटेगरी में फाइल कर रहे हैं, सोसाइटी के लिए फाइल कर रहे हैं, तो उसमें आपको क्या ध्यान रखना है कि पहली बात तो पार्टीज बोनाफाइड तरीके से वो केस फाइल होना चाहिए। Where persons litigate bona fide in respect of a public right or a private right claimed in common for themselves and others, all person interested in such right. अब देखिए कितना एम्बिट बढ़ेगा अब इसका। All person interested in such right, इसका मतलब क्या है, चाहे ये जो इंटरेस्टेड पर्सन है, they are not formally parties in the matter. Party interested का मतलब है कि they are not made party in the matter but they are interested in the matter. जैसे कि अगर किसी ने राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन को लेकर अगर कोई PIL file की है तो सारी लेबर क्लास इंटरेस्टेड पार्टी हो गई। ये उस तरीके से एम्बिट बढ़ा रहा है।
या जिस जिस इंसान का एक्सप्लॉइटेशन हो सकता है वो अपने आप में इंटरेस्टेड पार्टी हो गई उस मैटर में। मगर पॉइंट क्या है कि जिसने वो पीआईएल फाइल की है उसने इनके राइट को कंसिडर करते हुए एज अ पीआईएल he file की होनी चाहिए और उसके बोनाफाइड मोटिव्स होने चाहिए। ये नहीं कि पब्लिक मोटिव का बहाना लेकर वो अपने प्राइवेट अफेयर सुधारना चाह रहा है, वो नहीं होना चाहिए। Claimed in common for themselves and others, all person interested in such right shall for the purpose of this section be deemed to claim under the person so litigated. Be deemed to claim under the person so litigated, मतलब जो interested person है, मेन प्रोविजन याद है ना, सेम टाइटल क्लेम, मतलब इनका भी, मतलब ये भी सेम मैटर पर नया केस नहीं कर सकते। If any subsequent suit is filed by the persons litigated, और या फिर जो मैंने अभी आपको एक्सप्लॉइटेशन वाला एग्जांपल लिया, लेबर क्लास या पोक्सो से रिलेटेड मैटर या कोई भी ऐसा पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल होती है जिसमें पूरी एक क्लास को रिप्रेजेंट या उसके राइट्स को अफेक्ट करता है, तो वो भी सेम मैटर पर सब्सीक्वेंट सूट फाइल नहीं कर सकते। इवन तो सबकी कुछ एक्सेप्शंस आ जाएंगी, जब हम वो बाकी की चीजें आप डिटेल में हम डिस्कशन करेंगे तब आपको वो सारी चीजें पता चल जाएंगी। ठीक है, यहां तक पॉइंट समझे, कितना एम्बिट कर दिया कि मतलब जो ये पर्सन इंटरेस्टेड है, they are not formally the parties in the matter, इनका सिर्फ इंटरेस्ट है। Explanation 7, the provision of this section shall apply to a proceeding for the execution of a decree. अब यहां से आपको, अब हमने जब हम सब टॉपिक्स पढ़ रहे थे तो उसमें एप्लीकेशन वाला पॉइंट पूछ रहे थे ना कि क्या res judicata will apply on execution proceedings और नॉट। हाँ, अप्लाई होगा। ये बात आपको कहां से पता चलती है? By virtue of section 11 explanation 7। ये आपके प्रीलिम एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये मतलब जो कनेक्ट करके पूछते हैं। Res judicata section 11 explanation 4। आप किसी भी स्टेट के प्रीवियस ईयर के पेपर्स देखना, आपको सेक्शंस ऐसे ही मिलेंगे। एक्सप्लेनेशंस में पूछेंगे कि कौन से सेक्शन के अंदर क्या दिया हुआ है, एक्सप्लेनेशन के अंदर क्या दिया हुआ है। The provision of this section shall apply to a proceeding for the execution of decree and references in this section to any suit issue or former suit shall be construed as references respective to a proceeding for the execution of decree, question arising in such proceeding and a former proceeding for the execution of that decree. तो मतलब res judicata आपका सूट पे भी अप्लाई हो रहा है, एग्जीक्यूशन प्रोसीडिंग पर भी अप्लाई हो रहा है, और जो सूट के अंदर हम लीगल इशू मान रहे थे, वो सारी चीजें एक एग्जीक्यूशन प्रोसीडिंग के रेफरेंस में भी एग्जिस्ट करेंगी। क्लियर? आगे आइए, explanation 8।
An issue heard and finally decided by a court of limited jurisdiction. An issue heard and finally decided by court of limited jurisdiction. Court of limited jurisdiction क्या मतलब? जैसे आपकी पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन है, जैसे कोर्ट ऑफ स्मॉल कॉजेज है, मुंसिफ कोर्ट्स हैं, वो एक स्पेसिफिक अमाउंट के केस तक कोई हर्ड कर सकती है ना, तो वो आपकी कोर्ट ऑफ लिमिटेड जुरिस्डिक्शन है। अनलिमिटेड जुरिस्डिक्शन आपकी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है। Got my point? An issue heard and finally decided by a court of limited jurisdiction. An issue heard and finally decided by a court of limited jurisdiction competent to decide such issue shall operate as a res judicata in a subsequent suit. An issue heard and finally decided by a court of limited jurisdiction, मगर जो लिमिटेड जुरिस्डिक्शन वाली कॉम्पिटेंट वो कोर्ट होनी चाहिए, वो भी कॉम्पिटेंट होनी चाहिए, जो इश्यू उसके सामने आया उस इश्यू को डिसाइड करने के लिए कॉम्पिटेंट होनी चाहिए, चाहे उसकी जुरिस्डिक्शन चाहे लिमिटेड हो, वो उस पर इफेक्ट नहीं डालेगा। Shall operate as res judicata in a subsequent suit, notwithstanding that such court of limited jurisdiction was not competent to try such subsequent suit or the suit in which such issue has been subsequently raised. इसका मतलब क्या है, मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल बताता हूं। देखिए, जुरिस्डिक्शन की वैल्यू पे मत जाइएगा, ठीक है, आप मैटर को समझने की कोशिश कीजिएगा। सेम पार्टीज ने कोर्ट ऑफ सिविल जज के सामने केस फाइल किया कि भाई ए ने बी के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट किया था और उसको उसने ब्रेक कर दिया है, ठीक है, और कोर्ट ऑफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट की मान लीजिए, सॉरी कोर्ट ऑफ सिविल जज की मान लीजिए पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन फॉर एग्जांपल 50,000 रुपए बनती है, ठीक है। यहां पर ए ने बी से 30,000 रुपए की कंपेंसेशन क्लेम की है। अब ये बताइए कि क्या कोर्ट ऑफ सिविल जज जिसके सामने ये केस फाइल हुआ है, whether the court is competent to decide the case और नॉट? क्यों नहीं है? होगी ना, 50,000 की है जुरिस्डिक्शन और 30,000 ही तो रिलीफ मांगा है, तो है ना। और इस पे उसने कोर्ट ऑफ सिविल जज ने अपना डिसीजन सुना दिया है। इस डिसीजन के आने के बाद ए फिर से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अलग से केस डालता है और इस बार वो कंपेंसेशन क्लेम करता है 5 लाख रुपए सेम इशू पर। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बोलेगी भाग जा तू यहां से, Same issue has already been decided by the court of civil judge. No doubt that was a court of limited jurisdiction, but that court was competent to try that issue, और जो आपने रिलीफ किया था वो भी, और सेम इशू डिसाइड हो गया है। तो यहां पर जो सबसीक्वेंट सूट के रेफरेंस में ये बात बोली गई है कि whether notwithstanding that such court of limited jurisdiction, ये कौन सी फॉर्मर कोर्ट जिसके सामने पहले केस था, was not competent to try such subsequent suit. 5 lakh वाले केस को तो सुनेगी नहीं ना, तो वो मैटर भी नहीं करेगा। तो मतलब कोर्ट ऑफ लिमिटेड जुरिस्डिक्शन वाले केस का डिसीजन भी क्या रहेगा आपका, that will also operate as res judicata in the matter. Is it clear? Clear यहां तक? अब इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। अभी टाइम हुआ है, अभी मैं नेक्स्ट क्लास आपकी 2.5 आवर की लूंगा इकट्ठी। 15 मिनट का ब्रेक ले रहे हैं। 15 मिनट के ब्रेक के बाद इस पूरे प्रोविजन को लगभग हम 2.5 घंटे में और कवर करेंगे। 2 से 2.5 घंटे लगेंगे, 2 घंटे मान के चलिएगा।